इंग्लिश सीखना इतना मुश्किल हो, आसानी से सीखा जा सकता है। बट हाँ ये है कि जो लैंग्वेज के बेसिक्स हैं, फंडामेंटल्स हैं, उन पर हमारा ध्यान रहना चाहिए, क्योंकि जब हमें लैंग्वेज के फंडामेंटल्स बेसिक्स क्लियर होते हैं, लैंग्वेज कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते हैं, तभी हम जो नए क्वेश्चंस हमें मिल जाते हैं उनको हम सॉल्व कर पाते हैं समझकर। समझने के लिए वो बेसिक अंडरस्टैंडिंग कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होनी बहुत ज़रूरी है, और वो कई बार लोगों को नहीं होती, पढ़ने वालों को भी नहीं होती, पढ़ाने वालों को भी नहीं होती। मैं अगर एक एग्जांपल से आपको बात समझाऊं, क्योंकि कई बार बच्चों को ये लगता है कि सर जी आप ये चीज़ें जो बताते हो तो कई बार बच्चों को ऐसा लगता है गैर जरूरी है, इनका क्या ज़रूरत है। मैं आपको बताता हूँ, यही है जो डिफरेंस क्रिएट करती हैं और यही वो चीज़ें हैं जिनके लिए हमें कोचिंग लेनी पड़ती है, नहीं तो फिर तो आप बुक्स पढ़ के अपने आप सीख जाओगे। तो यही चीज़ें हैं जो टीचर की जिम्मेदारी होती है कि वो बच्चों को सिखाए, समझाए और बताए। तो बता कब पाएगा, समझा कब पाएगा, जब उसकी अपनी क्लैरिटी होगी कॉन्सेप्ट की। अब मैं आपको एक सिचुएशन बताता हूँ, उससे आपको समझ में आएगा कैसे चल रही है इंग्लिश की कहानी। आपने देखा होगा अक्सर लोग जब बैच वगैरह स्टार्ट करते हैं तो अपने एडवर्टीजमेंट में इस तरीके से लिखते हैं, क्लासेस स्टार्ट फ्रॉम कोई पर्टिकुलर डेट लिख देते हैं। मान लो अगर मैं अपनी बताऊं तो हम चार दिसंबर को एक नया बैच ला रहे हैं ऑनलाइन, ठीक है, तो हमने इसमें लिख दिया four December two thousand twenty three, ऐसे लिख दिया। या मान लो लिख दिया the batch starts starts from four December two thousand twenty three. फिलहाल में कोई भी डेट लिख दें उससे मतलब नहीं है, ये मैंने केवल ऐसे लिख दिया। तो आप देखते होंगे कि लोग इस तरीके से अपने एडवर्टीजमेंट में यूज करते हैं, ऑनलाइन हो ऑफलाइन हो कहीं भी हो, इस तरीके से लोग यूज करते हैं। आप सोचो एक बार क्या ये सही है? ठीक है, हमारे एडवर्टीजमेंट्स में आपको ये नहीं मिलता होगा, हमारे में थोड़ा सा आपको डिफरेंट लगता होगा। क्या डिफरेंट होता होगा कि हम यहाँ पे फ्रॉम नहीं ऑन यूज करते हैं, ठीक है, तो ये ऑन होना चाहिए, ये होना चाहिए ऑन डेट के साथ में, लेकिन फ्रॉम लिखा होता है। अब आप देखिए कितने ऑनलाइन ऑफलाइन इंस्टीट्यूशंस हैं, कितने के एडवर्टीजमेंट पैम्पलेट छपते हैं, और आप देखोगे एक तरफ से सब पे फ्रॉम ही लिखा होता है। New batch start from this date, classes start from this date, ठीक। और ये फ्रॉम गलत है, लेकिन ये आपको पता कब चलेगा गलत है? या तो आज मैं आपको बता दे रहा हूं तो आप जान जाओगे ये गलत है, ठीक है, या फिर अगर आप दिमाग यूज करते हो, आप सेंस यूज करते हो। अब सेंस कहां से आएगा? जब आपको कॉन्सेप्ट होंगे क्लियर। लेकिन कितनों को कॉन्सेप्ट क्लियर है पढ़ने पढ़ाने वालों को, वो ऐसा कोई डुकी छुपी बात नहीं, वो हम सभी जानते हैं। मैं तो अच्छे से ही जानता हूँ, बाकी आप सब भी धीरे धीरे जब मेरे बैचेज में पढ़ रहे हो तो जान ही जाते हो कि बाहर की दुनिया में क्या चल रहा है, ठीक है। तो इंग्लिश की बहुत टांग टूटी हुई है, लोगों ने तोड़ी है मिलके। होता क्या है कि ये जो फ्रॉम है इसके यूज करने के पीछे बस एक ही वजह होती है, ट्रांसलेशन, और कोई दूसरी वजह नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है, केवल ट्रांसलेशन एक वजह जिस वजह से लोग यहाँ पर यूज कर बैठते हैं फ्रॉम।
क्लासेस स्टार्ट होंगी चार दिसंबर से, से से का मतलब फ्रॉम, बैच स्टार्ट होगा चार दिसंबर से, से का मतलब फ्रॉम लिख दिया। और ये वो लोग लिखते हैं जो आप देखेंगे इंग्लिश के टीचर्स हैं, इंग्लिश के अपने बैचेस लाते हैं, ठीक है, अच्छी खासी उनकी फैन फॉलोइंग भी है, और वो फ्रॉम लिखते हैं, जिनका काम है लोगों को इंग्लिश समझाना, और जो अपने बैचेज में खूब छाती पीट पीट के कहते हैं कॉन्सेप्ट पढ़ाएंगे, रूल नहीं, रटो नहीं, समझो, ठीक है। मेरे डायलॉग्स कई बार कॉपी मार देते हैं कुछ लोग, मैंने ध्यान दिया। तो जो खुद कहते हैं कॉन्सेप्ट पढ़ाएंगे और उनके खुद के कॉन्सेप्ट ऐसे रहते हैं। अब आपको समझना यहाँ पर यह है कि हम फ्रॉम क्यों नहीं यूज कर पा रहे हैं। फ्रॉम नहीं यूज करने की वजह है ये वर्ब स्टार्ट। देखो होता क्या है कि जो हम फ्रॉम प्रेपोजिशन यूज करते हैं, तो फ्रॉम प्रेपोजिशन सबको पता होगा, ये तो आप लोगों को पता है तो ठीक है, नहीं तो आगे मैं प्रेपोजिशन में डिटेल में पढ़ाऊंगा कि हम फ्रॉम प्रेपोजिशन का यूज करते हैं टाइम के एक ऐसे पॉइंट को रेफर करने के लिए या किसी ऐसे पॉइंट को रेफर करने के लिए, वो स्पेस का पॉइंट भी हो सकता है जहां से कुछ स्टार्ट होके आगे कंटिन्यू कर गया और फिर जाके वो किसी और पॉइंट पे एंड हुआ, तो वो जिस पॉइंट पे एंड हुआ वो टू हो गया। ऐसे होता है कि फ्रॉम के साथ टू यूज होता है। अब आप एक चीज देखिए, स्टार्ट होना जो वर्ब है ना, वो कंटिन्यूटी नहीं शो कर सकती, वो इंस्टेंट एक्शन है। स्टार्ट हुआ और तुरंत ही एंड हो गया, एंड हुआ और तुरंत ही एंड हो गया, तो उसमें दो सेपरेट पॉइंट्स नहीं हो सकते। It can not have two discrete points, one of the beginning and one of the end, possible नहीं है इसमें। मैं जैसे आपको समझाऊं, it started raining at three P M, ठीक है, एक सेंटेंस। दूसरा सेंटेंस मैंने लिखा it stopped raining at five P M. अब फिर मैंने तीसरा सेंटेंस लिखा it rained from three P M till five P M. अभी आप डिफरेंस समझने की कोशिश करो। यहां पर हमने लिखा एट, यहां पर हमने लिखा एट, यहां पर हमने लिखा फ्रॉम और टिल। टिल जो है वो टाइम के लिए यूज होता है, टू की जगह पे, टू स्पेस के लिए यूज होता है, तो हमने लिख दिया फ्रॉम टिल। टिल लिखो या टू लिखो, बात एक ही होती है, स्पेस के लिए टू लिखना चाहिए और टाइम के लिए टिल लिखना चाहिए। तो हमने टिल लिखा क्योंकि फाइव पी एम जो है वो पॉइंट इन टाइम है, पॉइंट इन स्पेस नहीं है।
अब यहाँ पे एट लिखा है, यहाँ पे हमने फ्रॉम क्यों लिख दिया, क्योंकि ये जो वर्ब है ना ये रेन है। रेन वर्ब जो है वो कॉन्टिन्यूटी की वर्ब है, that can have continuity. लेकिन जो स्टार्ट होना है, स्टॉप होना है, वो पॉइंट्स हैं, they can not have duration. उनमें दो डिस्क्रीट पॉइंट्स नहीं हो सकते, ठीक है। स्टॉप जहां पर हुआ वो एक पॉइंट है, स्टार्ट जहां पे हुआ वो एक पॉइंट है, जितनी बारिश होती रही वो एक ड्यूरेशन है। तो duration has two points, one where the duration begins and one where the duration ends. तो जहां पे ड्यूरेशन बिगिन हुई वहां पर फ्रॉम, जहां पर एंड हुई वहां पर टू। अब मैंने लिखा he stayed there from January, कि वो वहां जनवरी से रुका। तो मान लो कोई पर्सन कहीं पे रुका तो एक पॉइंट से स्टार्ट हुआ उसका रुकना, फिर एक पॉइंट तक वो रुका होगा, तो रुकना जो है, स्टे करना जो है वो रेफर कर रहा है ड्यूरेशन को, तो उसमें पॉइंट्स हो सकते हैं, तो आप फ्रॉम लिख सकते हो। लेकिन स्टार्ट और स्टॉप में ऐसा नहीं हो सकता। स्टार्ट और स्टॉप जो होते हैं वो पॉइंट्स ही होते हैं, वो ड्यूरेशन नहीं होते हैं, ठीक है। जैसे कोई चीज स्टार्ट हुई वैसे वो एंड भी हो गई, तो उसमें डिस्क्रीट पॉइंट्स नहीं हो सकते। तो इसलिए हमें प्रेपोजिशन यूज करनी चाहिए on. Classes start on fourth December, ठीक है, the batch starts on fourth of December. लेकिन आप देखो एडवर्टीजमेंट में फ्रॉम लिखा होता है, लोग लिखते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप समझने की कोशिश करोगे तो समझ में आएगा नहीं, लेकिन समझने की कोशिश आप तब कर पाओगे जब आप उस कंडीशन में हो कि आप कोशिश भी कर पाओ। कोशिश करने के लिए भी तो कुछ मटेरियल चाहिए होता है, कोशिश करने के लिए भी तो कुछ क्लैरिटी चाहिए होती है, कुछ समझ सेंस चाहिए होता है, वो है नहीं लोगों में, लोग सोचते नहीं है, ठीक है। नॉर्थ इंडिया में पढ़ने वाले जितने उतारू हैं पढ़ने पे इंग्लिश, पढ़ाने वाले उससे ज़्यादा उतारू हैं पढ़ाने पे। पढ़ने वाले को पढ़ाना नहीं है, पढ़ने वाले को पढ़ना नहीं आ रहा कैसे पढ़ना है, पढ़ाने वाले को पढ़ाना नहीं आ रहा, लेकिन दोनों काम हो रहे हैं, पढ़ने वाला पढ़ रहा है, पढ़ाने वाला पढ़ा भी रहा है। तो अग, मैं बस ये आपसे चाहता हूँ कि सोचा करो। मैंने आपको पहले भी एक बार बताया होगा कभी ना कभी क्लास में कि टीचर्स डे पर जो अपने प्रेसिडेंट थे, सेकंड प्रेसिडेंट इंडिया के थे राधाकृष्णन जी, उनका मैंने एक कोट पढ़ा और वो मुझे ज़िंदगी भर याद रहेगा हमेशा। कोट ये था, न्यूज़पेपर में छपे थे उनके काफ़ी कोट्स उस दिन, second of fifth of September को जो टीचर्स डे होता है इंडिया में, तो उसमें एक लिखा था, one who can think requires no teacher. जो सोच सकता है उसको टीचर की आवश्यकता नहीं है। तो मैं आप लोगों से कहता हूं कि आप इसको ऐसे देखो कि टीचर की फिर हमें आवश्यकता क्यों है। Why do we require a teacher? We require a teacher so that we can think. हमें टीचर की इसलिए जरूरत है कि हम सोच पाए। टीचर का काम है बच्चों को सोचने में काबिल बना दे, बच्चा सोच पाए। कहाँ सोचते हैं? कितने टीचर्स हैं जो ये काम करते हैं बच्चों के साथ में? वो तो सीधे आते हैं, बता के चले जाते हैं, आप उनको याद कर लो बस। सोचना तो दूर दूर की बात हो गई।
तो अगर आप सोचोगे तो ये बात अपने आप समझ लोगे, लेकिन हम कितने सोचते हैं, हमें ठहराव कहाँ है, हम रूल्स हैं, एक्सेप्शंस हैं, निमोनिक्स हैं, शायरी, अब तो शायरी भी ऑनलाइन टीचिंग में तो शायरी की भरमार है, शायरी और मोटिवेशन ने तो अति कर रखी है। तो ऑनलाइन में शायरी मोटिवेशन कितना चलता है, बच्चा सोचेगा कहाँ, जगह नहीं है उसके लिए सोचने के बाद, उसके दिमाग में जगह नहीं छोड़ी। तो इस तरीके की गलतियां हमारी आंखों के सामने से रोज निकलती हैं। एक और आपको देखो बताता हूँ, ध्यान आ गई। बात करने से क्या होता है कि हमारा विषयांतर तो हो जाता है, टॉपिक से हम इधर उधर हो जाते हैं, पढ़ हम क्या रहे हैं, डिस्कस क्या कर रहे हैं, लेकिन फायदा होता है। एक आपने एक और देखा होगा, जैसे मेरी कुछ थंबनेल्स वगैरह हैं या मेरी पीडीएफ्स हैं, उन पर आपने देखा होगा इस तरीके से हम लिखते हैं English by Ankul sir, English by Ankul sir, ये लिखा होता है, ठीक है। लेकिन फिर कुछ ऐसे भी इंस्टीट्यूशंस हैं, बच्चे कई बार व्हाट्सएप पे पूछते रहते हैं कि सर आप बाई लिखते हो, कुछ लोग विद लिखते हैं, कौन सही है कौन गलत है। तो कई बार लोग होते हैं, आपने देखा होगा उनके में विद लिखा होता है, English with X Y Z, फलाना सर, ढिमकानी मैम, कुछ भी हो, मतलब हमें झंझट में नहीं पड़ना, नाम ले देंगे किसी का, तो बच्चे होते हैं कई बार शेयर कर देते हैं जानकारी, करनी नहीं चाहिए, इंटरनल बैच है, आपको ये बात बाहर नहीं करनी चाहिए, लेकिन बच्चे तो बच्चे ही हैं, बालक बानर एक स्वभाव। तो उसमें विद लिख दिया, English with this sir, English with that ma'am. तो अब सोचना है कि विद सही या बाई सही, ठीक। तो मुझे लगता है इसमें भी अगर हम दिमाग लगाएं तो मुश्किल नहीं है भाई। जब हम लिखते हैं इंग्लिश बाय अंकुल सर, तो हम क्या कह रहे होते हैं, English taught by Ankul sir, English explained by Ankul sir, ऐसे ही तो होता है। तो by is the preposition of the doer, with is the preposition of companion. अगर हम यहाँ पे देखें तो बाय प्रेपोजिशन डूअर की प्रेपोजिशन है, it refers to someone who does something, and with refers to the companion और the participant. तो टीचर जो होता है और स्टूडेंट होते हैं, उनमें टीचर डूअर होता है, he does something to his students. कहते हैं ना he taught me English, उसने मुझे इंग्लिश सिखाई, तो it means he did something to me, उसने कुछ किया। और इसी को अगर हम पैसे बना दें तो कैसे लिखेंगे, English was taught by Ankul sir. तो आप देखो बाई यूज कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। तो ये जो है, ये जो शॉर्ट हम मैसेज लिखते हैं इंग्लिश बाय अंकुल सर, तो ये उसी मीनिंग का रिप्रेजेंटेशन है, ये उसी को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। तो होना तो बाई ही चाहिए, ठीक है। अगर आप टीचर हो और पढ़ा रहे हो स्टूडेंट्स को तो आपको बाई ही लिखना चाहिए, बाई ही लॉजिकली आपके लिए सही है। लेकिन विद फिर लोगों ने क्यों लिखा, ना समझी, गहराई नहीं है विचारों में, सोचते नहीं है, है इंग्लिश के टीचर लेकिन सोचते ही नहीं है, कहीं से पढ़ा और कहीं भी आके पढ़ा दिया, कॉपी पेस्ट मार दिया तो बस। आपने देखा होगा जैसे सीरियल्स वगैरह आते हैं, comedy nights with Kapil Sharma, ठीक है, कॉफी विद करण जौहर ऐसे आता है, तो उसमें विद लिखा होता है। कलाकार लोगों ने क्या करा, ये जो भी सर या मैडम जो विद लिखते हैं, इन सब ने क्या करा है, वही कलाकारी एज it is चेपली, ठीक है, English with this sir, English with that ma'am. अरे भैया वो पार्टिसिपेंट है, कपिल शर्मा कॉमेडी नाइट्स जो प्रोग्राम है उसमें पार्टिसिपेंट है, वो उसमें पार्टिसिपेट करता है इक्वल लेवल पे बाकियों के साथ। करण जौहर डिस्कशन करता है अपने गेस्ट के साथ में, वो पार्टिसिपेंट है उस डिस्कशन में। टीचर पार्टिसिपेंट नहीं है, टीचर डूअर है। And he does something to his learners, he does something to his students. तो उसकी प्रेपोजिशन बाई होनी चाहिए, लेकिन वो विद लिखे बैठे, क्यों? क्योंकि उन्होंने देखा comedy nights with Kapil Sharma होता है, ठीक है, कॉफी विद करण जौहर होता है। कॉन्टेक्स्ट नहीं समझते, सोचते नहीं है। अब जब सोचोगे नहीं तो इसी तरीके की गड़बड़ करोगे, ठीक। तो मेन बात जो मैं आपसे कह रहा हूँ वो ये है कि भाई सोचा करो। मैं आपको जो भी पढ़ाऊं, मैं पहले भी हो सकता है कभी ना कभी क्लास में आपको बता चुका हूँ, मैं कोई हरिश्चंद्र नहीं हूँ, ऐसा नहीं कि मैं हमेशा सच्ची बोलता हूँ, ठीक है। जरूरत पड़ने पे मौका होता है तो मैं भी थोड़ा बहुत इधर उधर कर देता हूँ, लेकिन मैं पढ़ाते समय, जिस समय मैं पढ़ा रहा होता हूँ, मेरे हाथ में ये स्टाइलस होता है या पेन होता है, बोर्ड पे होता हूँ जिस समय मैं मैं झूठ नहीं बोलता। उस समय मेरी कोशिश होती है कि मैं सच ही बोलूँ और जो मुझे लॉजिकली सेटिस्फाई करता है बच्चों को वो बताऊँ, अनाप शनाप इनकी मतलब नासमझी का फ़ायदा ना उठाऊँ, इनको बरगलाऊँ नहीं, ये मेरी कोशिश होती है। लेकिन फिर भी इंसानी हूँ, गड़बड़ हो सकती है, मेरे से भी हो सकती है। तो आपको ऐसा नहीं कि मैंने जो कहा है उसको हंड्रेड परसेंट सच मान ही लेना है, उसको बेवकूफ़ों की तरह भरोसा ही कर लेना है, नहीं, उसको सोचना है, उसको समझना है, समझ में आए तब फिर मानना है। मतलब उसको मेंटल प्रोसेस के थ्रू ले जाना है, प्रोसेस करना है। जो इंफॉर्मेशन आपको मुझसे मिल रही है, जो जानकारी, जो नॉलेज आपको मुझसे मिल रही है, उसको भी प्रोसेस करो, उसको भी एक बार सोचो, क्योंकि मैं भी इंसान हूं, किसी से भी गड़बड़ कहीं भी हो सकती है। हालांकि मैं पूरी कोशिश करता हूं कि जो काम मुझे करना है पढ़ाने का, मैं बहुत ईमानदारी से, बहुत मेहनत से, दिमाग लगा के करूं, बेवकूफ़ ना बनाऊं बच्चों का, ठीक है, और उनका फ़ायदा ना उठाऊं उनकी मैच्योरिटी का, मेरी पढ़ाने की वजह से उनका सुधार हो, उनका बेवकूफ़ ना बने, ऐसी मेरी कोशिश होती है। लेकिन फिर भी गलतियां किसी से भी हो सकती हैं, मुझसे भी हो सकती हैं। तो जो मैं कहता हूं उसको भी आप प्रोसेस करो, उसको सोचो। अगर मैं ऐसा आपके साथ कर पाया और आपको इतना सिखा पाया कि किसी भी चीज़ को मानने से पहले, याद रखने से पहले समझना होता है, सोचना होता है, अगर मैं आदत आपकी डाल पाया तो एज ए टीचर मेरा काम हो गया। तो मैं ये मानूंगा कि मैं एक अच्छा टीचर हूँ, मुझे पढ़ाना आता है। अगर मैं आपको इतना काबिल बना पाया कि आप सोचने के काबिल बन जाओ और आप सोचने की आदत आपको पड़ जाए, तो राधा कृष्ण जी का वो कोट आप भी हमेशा ध्यान रखिए, One who can think requires no teacher. जो सोच सकता है उसको कोई टीचर की जरूरत नहीं है। टीचर की जरूरत हमें इसलिए है कि हम सोचने के काबिल बन पाएँ। लेकिन कई बार तो टीचर ही हमारे नहीं सोचते, पढ़ाने वाले कोई कॉन्सेप्ट क्लैरिटी नहीं है, उसको खुद ही नहीं क्लियर है कि वो कह रहा है, लिख रहा है, इसका मतलब क्या है क्या नहीं। तो ऐसे ही है, चल रहा है। लेकिन कुल मिला के बात यह है कि भाई देखो, आप लोग बैच में पढ़ते हो, पेड बैच में पढ़ते हो, तो ये कॉन्सेप्ट्स वगैरह आपको सीखने चाहिए, इनका रिवीजन करना चाहिए, ठीक है। नोट्स बनाओ, कोई डाउट वगैरह होता है तो पूछ बता लिया करो, ठीक है। चलो आज आगे बढ़ते हैं।